Hello everyone, welcome to Student Health BEG 105 के इस वीडियो में हम दीना मैदा के दुवारा लिखे गए The Other Woman की समझी का second part देखेंगे अगर आपने first part नहीं देखा है तो पहले जाके उसको देखें क्योंकि यहाँ पर आपको चीज़ें समझ में नहीं आईगी और उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के description में है तो भूनने में भी को difficulty होगी नहीं तो पहले उसको चेक करिए और जिन्होंने देख लिया है उनके लिए start करते है तो हमने लास्ट वीडियो में यह देखा था कि कैसे मगनलाल की wife जो विमला है उसको यह confusion हो जाता है कि मगनलाल is in a relationship with someone else और चाहे मगनलाल कितना भी कोशिश कर ले विमला को यह चीज़ समझ में नहीं आता है that he is actually saying the truth इसके बाद कि जो दिन है यह काफी difficult होते हैं both for विमला एं मगनलाल विमला पूरा कोशिश करती है अपनी women methods को use करने लिए seduction से लेकर prayers तक everything जो कि उसको बन पड़ता है किसी भी तरह से वो अपने husband से वो सच निकलवाना चाहती है that is he in a relationship and if he is in a relationship वो औरत है कौन लेकिन इस point वे हमें सिर्फ यह पता चलता है कि यह जो कि events है यह सिर्फ एक दिन में इतना escalate हो गया है और आप सोच सकता है कि एक दिन में इतना जादा सिर्फ एक thought पे एक notion पे बात बढ़ जाए यह अपने आप में काफी humorous है इसके बाद story जो कि है हमें present में लेकर आता है जहाँ पे मगनलाल अपने desk पे बैठा है जहाँ पे वो कुछ लिख नहीं पा रहे है अगें, आपकी वाइव आप पे इतना serious allegation लगा दे कि आप किसी और के साथ relationship में है तो आप कहाँ से लिख जाएंगे Same is the case with मगनलाल लेकिन सुबह होने वाली है and मगनलाल जो कि अब अपने bedroom में जाता है सोने के लिए कुछ गंटो However, he is woken up by the sounds in the living room सुनिल जो कि विमला का भाई है जो कि एक arrogant good for nothing person है जैसे मैंने पहरे भी उसको describe किया है वो आता है और काफी सारी चीज़े अनाप शनाप बखने लगता है He accuses विमला's husband और यहां पर आपको यह जानके थोड़ा आजीब लगेगा कि सुनिल जो कि यह खुद का जेब खर्च है वेरियस अदर खर्चों के लिए पैसे अपने brother-in-law जो कि मगनलाल इनी से लेता है और फिर आके उनी को accuse भी करने लगता है इसके बाद वो एक root joke crack करता है and that is very root मगनलाल जोकी है अब तक इतना परिशान हो चुका होता है कि इस तरह की बातों को लेकर कि सुनिल आके उसको ओथ दिलाने की कोशिश करें कि उससे ये कहे कि आप शपत लीजी आप फिर मेरी बेहन के साथ में कोई cheating नहीं करें again मगनलाली is a respectable person और ऐसी कोई बात है नहीं यह हम readers को पता है think of it कि एक कोई भी इंसान जिसका कोई worth नहीं है वो आके आपके सामने इस तरह का एक drama करेगी आपको वो शपत दिलाने लगे तो आपको कैसा लगेगा after all आप इतने रातों से सोई नहीं आप खुद अपनी life में इतने problem से गी रहे हैं तो मगनलाल इन चीजों को जादा वक तक बरदाश नहीं कर पाता है और सुनिल को जोर का तमाचा जड़ देता है इसके बाद वो कहता है कि no matter what मैं उस अधर वोमन को अब छोड़ूंगा ही हलाकि यह point वो बस जलाहट में कहता है there is nothing true in it लेकिन इस चीज को सुनके जो विमला है मगनलाल की बाई वो उसके पाउँ पे गिर पड़ती है रोने के लिए and she begins to plead कि please don't leave me and कुछ ऐसा नहीं हो and this is what I pray तो मगनलाल इस चीज को लेकर सोचता है कि अच्छा चलो जब बात यहां तक चली गई है तो हम इसको अपने हिसाब से यूज कर लेते हैं वो कहता है कि ठीक है हम इस चीज को एक opportunity के तोर पर यूज करेंगे और सुनील को अपने घर से बाहर निकालें यह orders कि सुनील घर से बाहर निकलो और फिर कभी लॉटो के नहीं then he turns his attention to Vimla और उसको यह promise करता है that there is no one and कि आप मेरे साथ relationship में सही से रही है and don't be a critical element in my life don't be someone जो की मेरे हर work को criticize करे but be a nice wife, be a docile wife और इस तरह story जो की है end करता है एक optimistic note है कि मगनलान अपने इसके बाद से script को भी अच्छे से लिख पाएंगे he has won the confidence of his wife और further जो की उनके life में एक trouble maker था सुनील उसको भी उन्होंने घर से निकाल दिया तो this is where the summary ends इससे related जो भी questions होता है generally 20 marks का summary भी पूछा जाता है so I think अब आपको लिखने में को difficulty होगी नहीं और इससे related जो भी notes से आपको हमारे blog में मिल जाएंगे so there is no difficulty in searching the notes as well so that's all for the video, thanks for listening and God bless you all